जमु कश्मीर के 12 मुला में पाकिस्तान ने सीसफायर का उलंगन किया। देश भर में 130 जिले रेड जोन में आते है महाराश में मुंबई पूरे नासिक समिद 14 जिले रेड जोन घोशिद किया गए 16 ओरेंज और 6 ग्रिन जोन जिले यूपी में लकनो आग्रा, कानपूर, नौइडा समिद 19 जिले रेड जोन में आते हैं पुर्गों से घर में रहने को कहा गया, दस साल से छोटे बच्चों और गर्वती महिलाओं को भी घर के अंदर ही रहने की सलहा। Red Zone और आसपास के इलागों में साइकल रिक्षा और आटो नहीं चलेंगे, नाई की दुकान और स्पा भी बंद रहेंगे। Red Zone में दो बड़ी रियायत, कार में ड्राइवर के अलावा सिर्फ दो लोग जा सकते हैं, बाइक पर सिर्फ एक आदमी को ट्रावल की परमिशन Red Zone में कॉल सेंटर खुलेंगे, कमेशिल और प्राइवेट कंपनियों को 33% स्टार्फ के साथ दफ्तर खुलने की परमिशन दफ्तरों में भी 5 से ज्यादा लोगे खटा नहीं रह सकते, मास्क और गलव्स के साथ ही काम करने की परमिशन देश के कंटेन्मेंट जोन में रहने वालों के लिए आरोग्य से तो एप डाउन करना अनिवारे होगा सरकार ने सभी सरकारी और नीजी स्टर करमचारियों के लिए भी एप बनाया है जरूरी औरिंज जोन में टैक्सी, सहे तोला और उबेर चलेंगे, एक ड्राइवर और एक पैसिंजर को भी चलने की अजाज़त औरिंज जोन में प्राइवेट कार से चलने की अजाज़त, ज्राइवर के अलावा सिफ दो लोग ही कार में चल सकेंगे पास मिलने पर ही जिले से बाहर जा सकेंगे औरेंज जोन में बाइक पर दो लोग चल सकेंगे रेड जोन में सिर्फ एक शक्स बाइक से चल पाएगा ग्रीन जोन में बसों को चलाने की परमिशन मिली कैपसिटी से आधी सवारी के साथ चलना होगा ग्रीन और ओरेंज जोन में आनलाइन समान मिलेगा रेड जोन में सिर्फ जरूरी आइटेम्स की डिलिवरी होगी रेड जोन को लेकर मम्ता सरकार और केंदर में तकरार वश्चिम मंगाल के दस जिलों को रेड जोन बनाने पर मम्ता ने अतराज जाहिर किया रविवार को देश की तीनों सेनाई को देँगी सलामी देश भर में सेना के लड़ा को विमान करेंगे फ्लाइपास्ट, सीडियेस बिपन, रावत ने किया एलान नेवी के हेलिकॉप्टर अस्पतालों पर फुलों की बारिश करेंगे तेलंगाना से मजदूरों को लेकर पहली ट्रेन पहुंची जारकन, हटिया स्टेशन पर पहुंचने पर मजदूरों को पूल भेट कर स्वागत किया तेलंगाना से आई ट्रेन में करीब 1225 मजदूर थे सवार, सभी को बस से उनके जिनों में ले जाया गया और अब होंगे होम कॉरंटीन राजस्तान के कोटा से भी जारकन के चातर को लेकर स्पेशल ट्रेन राची रवाना हुई ट्रेन में करीब 1226 सवार है, स्टेशन पर जम करता लिया भी बजी जैपूर से बिहार के बारहा सो मजदूरों को लेकर श्रमिक स्पेशल ट्रेन पतना रवाना केवल रेजिस्ट्रेशन कराने वाले मजदूरों को मिली लौटने की जासर जैपूर रेलवे स्टेशन के बाद वोड़ी सोशल स्टेशन की धज्जियां एक बोलेरों में 11-11 मजदूरों को भर कर पहुँचाया का स्टेशन महराश्टे के नासिक से चली श्रमिक एक्स्पेशल ट्रेन भौपाल पहुची ट्रेन में 332 मजदूर सवार्थे सीनियर पूलिस आफिसर ने विदाए दिए मुंबाई में रेलवे प्रशासन को अभी तक स्पेशल ट्रेन चलाने के लिए नहीं मिले हैं कोई आदेश किरल के अलावा अलुभू से स्पेशल ट्रेन भौगनेश्वर रवाना हुई ट्रेन में करीब 1140 मजदूर सवार्थे स्टेशन पर मौझूद अधिकारियों ने तालिया बजा कर होसला बढ़ाया अंदबाद रेल्वे स्टेशन से भी ट्रेन चलाने की तयारी मजदूरों को रेजिस्ट्रेशन होने के बाद तैय होगा ट्रेन चलाने का फैसला रेल्वे स्टेशन पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने के लिए भी तयार्या की गई श्रमिक स्पेशल ट्रेनों के लिए स्लीपर का किराया वसूला जाएगा साथी सूपर फास्ट के 30 रुपए और खाने के लगेंगे 20 रुपए राज्य सरकारों से इसकी पहलपाई होगी पीम मोदी की ग्री मंत्री और रेल मंत्री के साथ बैठक में स्पेशल ट्रेन चलानी को दी गई मंजूरी बैठक में फैसला जिन लोगों में कोरोना के लक्षन उन्हें ट्रेन पर बैजने की मंजूरी नहीं मिलेगी देली सरकार ने कोटा में फसे चात्रों के लिए 40 बसें भी भेजी, कश्मीरी गेट चोमिनस से बसें हुई रवाना, पूरी जांच के बाद बसों में लोटेंगे चात्र देश भर में पिछले 24 घंटे में कुरोना के 1,705 पर नए केस सामने आये है, कुरोना मरीजों की संख्या 35,365 तक पहुची है देश में 24 घंटे में 77 मरीजों की मौत, अब तक 1,155 मरीजों की वाइरस ले चुका है जान कुरोना मरीजों का रिकवरी रेट 25 परसेंट से उपर गया, अब तक 9,064 मरीज ठीक होए है देली में 24 घंटे में कुरोना के 223 नए मरीज सामने आये, कुल कंफर्म केस की संख्या हुई 3,732 और लोगों की मौत देली सरकार प्लास्मा थरेपी के ट्राइल पर रोक नहीं लगाएगी, सेमके जीवाल निकाया की शुरुआते नतीजे अच्छे आये हैं देली में करोल बाग से आप विधायक विशेश रवी को हुआ कॉरोना, MLA का छोटा भाई भी बीमारी की चपेट देली में CRPF में एक ही बटेलियन के बारा और जवान में करोना पॉजिटिव पाए गए हैं, बटेलियन में अब तक है, टोटल साथ मामले सामने आए हैं आई टी बीपी के पांच जवान करोना पॉजिव पाए गए नब्बे जवानों को कॉरिंटीन किया गया यूपी को भी कॉरोना से रहा थे नहीं है, एक दिन में बढ़ गए हैं 116 केस, अब तक कुल मामलों की संक्या हुई है 2328 नौईडा में एक दिन में सामने आए कोरोना के सबसे ज़्यादा मामले, 17 रॉपोर्ट आई पॉजिव कॉल कन्फर्म केस की संक्या अब हुई 105 पन गाज़बाद के आठ रहाईशी इलाकों से हटाया गया कंटेंडमेंट जून, फिछले 14 दिन के दौरान कोई केस नहीं मिलने के बाद, इलाका खुलने का फैसला हुआ यूपी के सबसे बड़े हाट स्पोर्ट आगरा में सामने आए, 29 नहीं मामले जिले में अब तक हो चुकी 14 लोगों की मौट यूपी के सीम यूगी आदित नात ने प्रवासी मजदूरों के साथ बात की वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये दिया हर संबम मदद का भरोसा यूपी में मजदूरों के लिए राहत का ऐलान, सीम यूगी ने 30 लाथ मजदूरों को दूसरी बार पैसा देने की घोशना की कहा 8 रहा करोड लोगों तक फिर अनाज पहुचाएं मजदूरों को रोजगार देने के लिए योगी सरकार तयार कहा यूपी का मजदूर देश में कहीं भी ले सकता है राशन जिनका राशन कारम नहीं बना है उन्हें भी अनाज देंगे महराष्ट में कोरोना के मामलों में सबसे लंबी चलांग एक दिन में सामने आए 108 नए मामले कुल पॉजिटिव केस की संख्या बढ़कर हुई 11,506 महराष्ट में 26 और लोग बने हैं कोरोना के शिकार कुने में 10 और मुंबई में 5 ने दम तोड़ा अभी तक अकुल 485 लोगों की मौत हुई मुंबई में भी कोरोना की तेज रफतार जारी 751 नए मामले सामने आए टोटल केस बढ़कर 7,625 हुए महराष्ट में कुल 277 पुलिस करमेचारी कोरोना से इंफेक्टेड हुए हैं मुंबई पुलिस के तीन जवान की मौत हुई है कुने में रोजाना 100 से ज़्यादा मामले आना जारी पिछले 24 घंचे में 115 नए पॉजिटिव केस सामने आए अभी तक कोरोना के 1815 मामले येवत माल में खाना बनाने वाली महिला से 23 लोगों में फैला है कोरोना गैर कानूनी तरीके से गुट्टा खरीदने वाले 7 लोग पॉजिटिव और अभी तक 197 शद्धानों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है अभ तक 236 लोगों ने दम तोड़ा है माधिप्रदेश में कोरोना से 8 और लोगों की जान गई 90 लोग पाए गई कोरोना पॉजिटिव कुल कन्फर्म केस की संख्या हुई 2715 राजस्थान में कोरोना के 82 नए मामले सामने आये हैं टोटल आकड़ा हुआ है 266 अब तक 62 लोगों की जान गई है बिहार में कोरोना से तीसरी मौत 41 नए मामले सामने आये कुल कन्फर्म केस की संख्या हुई 466 पटना के आई जी आयमेस अस्पताल में 15 डॉक्टर समेत कुल 60 लोग क्वारेंटीन किये गए जाश रिपोर्ट का इंतजार अस्पताल में इलाज कराने आये 20 लोगों को कुरोना हो चुका है रांची में दो नए मामले सामने आये जारखंट में टोटल संख्या हुई 113 टेक्नीशन के पॉजिटिव मिलने पर रिम्ज अस्पताल का एक बभाग सील किया गया केंदर ने 2 करोर 22 लाग पीपीई का ओरडर दिया फिलहाल देश को 2 करोर 1,000 पीपीई की जरूरत है केंदर ने 2,5 करोर N95, N99 मास्क के ओरडर दिये लगभग 1,5 करोर मास्क घरेलू निर्माताओं से खरीदे जाए देश में 75,000 वेंटी लेटर्स की जरूरत है और अभी लगबग 19,000 वेंटी लेटर्स मौझूद है 61,000 नए वेंटी लेटर्स के लिए ओरडर दिया गया है देश में कोरोना मरीजों के लिए 4 लाग से ज्यादा ऑक्सिजन सिलिंडर मौझूद एक लाग और सिलिंडर का दिया गया ओडर, इंडास्ट्रियल सिलिंडर का भी जरूरत पढ़ने पर इस्तमाल करने की बार पीए मोधी ने की है HRD मिनिस्टर रमिश पुख्रियाल से बात शिक्षा में सुधार नई शिक्षा नीती और ऑनलाइन क्लास को लेकर चर्चा होई पीए मोधी ने पावर सेक्टर के साथ की बैचक कोरोना संकट के दौर में सुधाव के लिए कई सुधाव मांगे ताकि सुधार हो सके दिली गुरुग्राम बॉर्डर सील किये जाने के बाद सुरक्ष्य विवस्ता चाक शौबंद किये गए बॉर्डर पर चेकिंग से गाडियों की लंबी कतार लगी माधिप्रदेश के खंडवा में चार जमातियों पर केस दर्ज कोरोना संक्रमन फैल नहीं कारो माधिप्रदेश से प्रयाग राज पहुंचे मज़़ूरों को लेकर बद इंतर्जामी जमू किश्मीर के रामबर में लैंड स्लाइड मलमा गिरने से जमू शिनगर हाईवे पर कई गाड़ियां फसी मलमा हटाने का काम जारी यूपी के रामपूर में दो पक्षों में जमे की नमाज को लेकर पत्थराव और फाइरिंग कई लोग घायल पोलिस ने कई लोगों को मामले में गरफतार भी किया यूपी के पिली बीत में ट्रैक्टर से जा रहे वन विभाग की टीम पर बाग ने किया हमला हमले में एक कर्मचारी घायल महराश्ट के पालगर मॉब लिंचिंग मामले में पांच और आरोपियों को गिरफतार किया गया अब तक 115 लोगों की गिरफतारी दिया मॉंबई में प्रवासी पक्षियों का जमावड़ा नवी मॉंबई में भारी संख्या में दिखे फ्लामिंगो तीन हफ़ते बाद पहली बार दिखा उत्तर कूरिया कानेता किम जोंग उन एक फेटिलाइजर फैक्टरी के समारों में नजर आया 11 अप्रिल से सामने नहीं आया था नियॉक के एक नर्सिंग होम में कोरोना से 98 लोगों की मौत का शक नर्सिंग होम ने वाइरस से 46 मौत की पुष्टी की इस अकैडमिक साल में नहीं खुलेंगे नियॉक के स्कूल और कॉलेज 22 लाग चात्रों पर इसका असर पड़ेगा नियॉक के गवर्नर के दफ्टर के बाहर परदशे ने जरूरी सिवाओं में शामिल लोगों का ज़्यादा टेस्ट की जाने की मांग ब्राजील में सिया पाउली में नए कबरों को खुदने का कामजारी रियो डिजनेरियो में भी बनाए जा रहे हैं चार हजार नए कबरगा अभी तक 6 हजार लोगों की हो चुकी है यहां पर मौत यूगे में कुरोना से 27,510 लोगों की मौत हुई है 24 घंटे में 749 लोगों ने दम तोड़ा है ब्रिटेन ने रोजाना एक लाग टिस्ट का आखरा पार किया माई देवस पर दुनिया भर के तमाम शहरों में कोई निकला, नहीं निकला कोई मार्च, पैरिस की सड़ के नजर आई सुनी, ड्रोन से ली गई तस्वीर रिजर्ब बैंक के गवरनर एसस दास आज बैंकों की चीफ के साथ करेंगे बैटक, आरबियाई के कई फैसलों को लागू करने को लेकर चर्चा होगी, रिजर्ब बैंक ने हाल में घटाया है बेहाचतेर